आज हम सीखने वाले हैं किस तरीके से आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के आइकन को अगर बड़े हो गए हैं वो किस तरीके से सही करते हैं, या आइकन बहुत ज़्यादा स्मॉल छोटे हो गए हैं तो वो किस तरीके से सही करेंगे। अक्सर क्या होता है, आपने मार्केट से विंडो कराई या फिर आप नया लैपटॉप लेकर आए या आपने सेकेंड लैपटॉप लिया या आप में कभी भी ये प्रॉब्लम आ गई कि विंडो बहुत ही ज़्यादा स्मॉल हो गई, जिससे प्रॉब्लम ये आ जाती है कि आपको काम करने के लिए बिल्कुल आंखें गड़ो के उसमें काम करना पड़ता है, तो वो किस तरीके से सही होता है। और कभी-कभी होता है कि आइकन आपके बहुत ज़्यादा लार्ज हो जाते हैं, यानी बड़े हो जाते हैं, वो किस तरीके से सही होते हैं वो भी इस चीज़ में सीखने वाले हैं। और ये भी हो जाता है कि आइकन इतने ज़्यादा बड़े हो जाते हैं कि कोई भी हम प्रोग्राम ओपन करते हैं या उस पर काम करते हैं तो हमारा जो आधा ज़्यादा प्रोग्राम होता है, यानी जो सॉफ्टवेयर पर हम काम कर रहे होते हैं, वो हमारे डिस्प्ले से बाहर हो जाता है। तो हमारा प्रॉपर हमारा वो सॉफ्टवेयर दिखता नहीं कि हमारा प्रॉपर कि कहाँ से सॉफ्टवेयर हमको कट करना है, क्लोज़ करना है या मिनिमाइज़ करना है। तो इस प्रॉब्लम से किस तरीके से हम बचेंगे और किस तरीके से इसको बिल्कुल क्लियर तरीके से सही करेंगे, क्योंकि लाइफ टाइम में आपको कभी भी ये प्रॉब्लम ना आए। तो वीडियो लास्ट तक देखिए, जिसमें आपको पता चल सके कि एक एक स्टेप कैसे क्या होता है। तो ये आप देख सकते हैं हमारे डिस्प्ले पर आइकन बहुत ज़्यादा बड़े हो गए। तो सिंपल तरीका हम बिल्कुल बताएंगे स्टार्टिंग से कि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो पहले ये जान लेते हैं, अगर आपके आइकन बड़े हो गए हैं तो मिनिमम क्या होता है कि आपके अगर आइकन बड़े हैं तो आप राइट क्लिक करेंगे, व्यू पर जाएंगे, यहाँ पर लार्ज देखेंगे लगा हुआ है, यहाँ से आप मीडियम कर लेंगे, ये देखो। बट अब अदरवाइज़ इधर उधर बिल्कुल बिखरे टाइप से आइकन आपके आ गए। तो इसको सही करने के लिए आप फिर से राइट क्लिक करेंगे और सॉर्ट बाई पर जाएंगे और नेम पर कर देंगे, आपके आइकन बिल्कुल क्लियर तरीके से। अब जान लेते हैं कि आपके आइकन छोटे किस तरीके से होते हैं और किस तरीके से सही किए जाते हैं। तो वो भी आप इसी डिस्प्ले के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, व्यू पर जाएंगे, यहाँ से स्मॉल आइकन, ये देखो इतने ज़्यादा स्मॉल आइकन आपके हो चुके हैं, ये देखो। तो आइकन की आप बात हो चुकी है किस तरीके से आप छोटे या यहाँ से हम मीडियम ही लगा रहने देंगे यहाँ से। बट अगर हमको सारी चीज़ें अगर दिक्कत आ जाती है, यानी पूरी हमारी डिस्प्ले, हम यहाँ से विंडो ओपन करते हैं ये भी छोटी या बड़ी, तो वो किस तरीके से सही होती है। ये चीज़ तो हमारी डेस्कटॉप की हो गई आसानी से, पर अगर अंदर से विंडो हम करते हैं उस पर भी प्रॉब्लम आ रही तो वो कैसे सही होगी। तो उसमें एक प्रॉब्लम ये होती है कि आप जब भी नई विंडो या लैपटॉप लेते हैं तो उसमें कुछ ऑप्शन पर अप्लाई नहीं होता, यानी कुछ ऑप्शन ओपन नहीं होते, उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम आ जाती है। तो सबसे पहले आप राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से जाएंगे पर्सनलाइज पे, इस पर क्लिक करेंगे।
अब ये आपके सामने एक विंडो ओपन होके आ, आ जाएगी और यहाँ से डायलॉग बॉक्स ओपन होके आ जाएगा। इसमें पूरी विंडो की हिस्ट्री यानी पूरी डिटेल इसी में दी है। आपका जो डेस्कटॉप का विंडो का हर चीज़ का है, यहीं से सेटिंग और यहीं से हर चीज़ होगी। तो यहाँ पर आप तो डायरेक्ट अगर वॉलपेपर लगाना चाहते हैं तो यहाँ से वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, इतना तो पता ही होगा। पर यहाँ हमको डिस्प्ले की सेटिंग सही करना, तो यहाँ पर को यहाँ पर देखेंगे राइट कोने पे तो हम डिस्प्ले लिखा होगा, तो सी आल्सो के नीचे देखेंगे यहाँ डिस्प्ले के ऊपर हमको एक बार सिंपल क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ से 125 परसेंटेज लगा हुआ है तो हमारा अप्लाई है, तो अप्लाई आपको 100% यहाँ पर टिक करना है। 100% आप जब टिक करेंगे तो सारा प्रॉपर यहाँ से देखो, देखो मीडियम में क्या होता है कि आपका उभर के ऊपर आ जाता है और यहाँ से आप 100%, ठीक है। अब वही चीज़ जो हमने अभी स्टार्टिंग में आपको बताई कि कोई भी प्रोग्राम पर जब हम काम करते हैं तो कोई कोई प्रोग्राम ऐसे होते हैं जो हमें डिस्प्ले के बाहर हो जाते हैं, वो हमको अगर हमको क्लोज़ करना है तो दिखते नहीं कहाँ से हमारा क्लोज़ का ऑप्शन है। तो उस प्रॉब्लम से सिचुएशन में ये होता कि 100% पर आप जब लगा लेंगे तो कभी भी कोई दिक्कत ये नहीं होगी कि आपका जितना डिस्प्ले साइज होगा सेम उसी पर आपका प्रोग्राम ओपन होगा, प्रॉपर तरीके से उसी पर आप काम कर पाएंगे। और यहाँ से जब आप अप्लाई करेंगे, ये देखो, तो यहाँ से अप्लाई हो जाएगा, इस तरीके से अप्लाई हो गया। और अगर आपको 125 लगाना है तो यहाँ पर जैसे ही इस पर क्लिक करके अप्लाई करेंगे तो यहाँ से एक चीज़ हम दिखा देते हैं, यहाँ पर आएंगे तो ये चीज़ मांगेगा लॉग ऑफ स्विच। तो एक बार आपको सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना होगा, यानी ऑन करके यानी ऑफ कर देंगे, उसके बाद ऑन कर लेंगे, रीस्टार्ट कर लेंगे अपना सिस्टम, लैपटॉप हो या आपका पीसी हो कुछ भी, तो प्रॉपर आपका ये साइज़ बिल्कुल कंप्लीट तरीके से सही हो जाएगा, जिसमें कोई भी आपको लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इतना आप I hope समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप अपने कंप्यूटर के आइकन को छोटे या बड़े कर सकते हैं और किस तरीके से आप उसको सही कर सकते हैं अगर छोटा हो गया हो या फिर आपका आइकन बड़े हो गए हो बहुत ज़्यादा। तो I hope video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। और अगर पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं और ये वीडियो आपके पास सबसे पहली बार आई है तो वीडियो को देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि डेली एक वीडियो हम लाते रहते हैं जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड होती है और नॉलेज से भरपूर होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।